नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल को एक बार फिर से स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज का टॉपिक है कि 1 डिग्री, 2 डिग्री और 3 डिग्री। ठीक है, सबसे पहले ये तीन ठो कंपलसरी है, क्योंकि हर लोगों को ये कंफ्यूजन रहता है कि 1 डिग्री मतलब Primary, 2 डिग्री मतलब Secondary और 3 डिग्री मतलब टर्शियरी। ठीक है, ये कार्बन परमाणु होता क्या है, मतलब इसको हम लोग कैसे पहचानेंगे। बहुत सारे एग्जाम में पूछता था कि 1 डिग्री कार्बन परमाणु को इसमें से आइडेंटिफाई करिए, 2 डिग्री को आइडेंटिफाई करिए, 3 डिग्री को आइडेंटिफाई करिए, और ये 4 डिग्री को भी पूछ लेता है कभी कभी। ठीक है, तो आपको इसका जो है कि कॉन्फ़िगरेशन कैसे करना है, ठीक है, कैसे बांटेंगे, कैसे पहचानेंगे, आज के इस वीडियो में हम लोग यही देखेंगे। ठीक है, तो देखिए कार्बन परमाणु जो होता है वो डिपेंड करता है कि कितने कार्बन परमाणु से चैन में जुड़ा है। ठीक है, वो उस पर डिपेंड करता है। जैसे पहले हम लोग लेते हैं Primary यानी कि 1 डिग्री का, तो एक डेफिनेशन सबसे पहले इसका देख लीजिए, उसके बाद आपको अच्छे तरह समझ में आएगा कि वह कार्बन परमाणु, मैं एक ही तो लिखूंगा, बाकी सब समझा दूंगा। ठीक है, वह कार्बन परमाणु जो सिर्फ एक अन्य कार्बन परमाणु से जुड़ा हो, जो सिर्फ एक अन्य कार्बन परमाणु 1 डिग्री कार्बन परमाणु यानी कि Primary. ठीक है, अब आप समझिए कि 1 डिग्री होता क्या है, डेफिनेशन से भी आपको स्पष्ट हो जाना चाहिए कि देखिए वह कार्बन परमाणु जो सिर्फ एक अन्य कार्बन परमाणु से जुड़ा हो, मतलब एक कार्बन परमाणु है जो किसी अन्य कार्बन परमाणु से जुड़ा हो, ठीक है, वो भी एक से, तब इसे हम लोग Primary. ठीक है, अब देखिए कार्बन की वैलेंसी 4 होती है, 1 2 3 और 1 चौथा 4, इसके लिए 1 2 3 और चौथा 4, मतलब यहाँ पे हाइड्रोजन लगा रहेगा, ये क्या है, एथेन है। ठीक है, तो इसको हम लोग बोलेंगे 1 डिग्री क्योंकि इस कार्बन परमाणु से ये जुड़ा है, और इसको भी बोलेंगे 1 डिग्री क्योंकि इससे ये जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो ये हमारा है Primary. अब बात जब आती है Secondary की, मतलब 2 डिग्री, तो वही है कि वह कार्बन परमाणु जो अपने अलावा, मतलब जो कार्बन परमाणु को हम देख रहे हैं वो दो अलग अलग कार्बन परमाणु से जुड़ा हो, तो उसे हम लोग बोलेंगे अलग अलग, मतलब कि कार्बन परमाणु होना चाहिए। ठीक है, अभी ये नहीं कि कोई और कार्बन परमाणु कार्बन कार्बन परमाणु ही होता है। ठीक है, जैसे कि ये कार्बन परमाणु है, ये दो अलग अलग कार्बन परमाणु से जुड़ा हुआ, मतलब एक ये हो गया और दूसरा ये है, तब इसे हम लोग 2 डिग्री। अब इसका वैलेंसी चार होती है तो एक दो तीन और एक चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ठीक है। यहाँ पे हाइड्रोजन लगा दीजिए। अब देखिए अगर बात हम इसकी करें तो ये कितने कार्बन परमाणु से जुड़ा है, एक और दो, मतलब ये हो गया दो डिग्री। लेकिन हम बात इसकी करें तो ये इसके सिवा इससे जुड़ा है, मतलब एक ही से जुड़ा हुआ है, तो ये हो जाएगा वन डिग्री, और ये भी इससे जुड़ा है, मतलब एक ही कार्बन परमाणु से जुड़ा हुआ है, तो ये भी हो जाएगा वन डिग्री, ठीक है। तो ये हो गया हमारा वन डिग्री, ये हो गया वन डिग्री और ये हो गया टू डिग्री, ठीक है। अब बात आती है थ्री डिग्री की, यानी कि Tertiary Carbon परमाणु की, तो वही बात रहेगा, बस तीन कार्बन परमाणु से जुड़ा होना चाहिए। अब वो कैसे जुड़ेगा देखिए, एक ये कार्बन है, ये तीन कार्बन परमाणु से जुड़ा होना चाहिए, ठीक है। एक दो, दो से तो जुड़ गया, एक तीसरा नीचे लगा दीजिए, तीन कार्बन परमाणु से जुड़ गया, एच एच, इसकी तीन, ये तीन, ठीक है। तो ये बात देखिए, अब एक बॉन्ड यहाँ पे, एक बॉन्ड यहाँ पे, एक बॉन्ड यहाँ पे, ये जो बीच वाला कार्बन परमाणु है ये एक कार्बन परमाणु यहाँ से जुड़ा हुआ है, दूसरा कार्बन परमाणु यहाँ से जुड़ा हुआ है, तीसरा कार्बन परमाणु यहाँ से जुड़ा है, तो ये हो जाएगा थ्री डिग्री, ठीक है। और इसकी अपेक्षा में अगर इसकी बात करें तो ये एक ही से जुड़ा है, तो ये हो जाएगा वन डिग्री, ये एक ही से जुड़ा है, ये भी वन डिग्री और ये भी वन डिग्री रहेगा, ठीक है। तो ये थ्री डिग्री कार्बन परमाणु इसको बोलेंगे। अगर इसकी बात करेंगे तो वन डिग्री है, ये भी वन डिग्री है, ये भी वन डिग्री है, तो ये इसको बोलेंगे हम लोग टर्शियरी, यानी कि थ्री डिग्री कार्बन परमाणु, मतलब वह कार्बन परमाणु जो अपने सिवा किसी, जो वह कार्बन परमाणु जो तीन अन्य कार्बन परमाणु से जुड़ा हो परमाणु, ठीक है, उसे हम लोग बोलेंगे थ्री डिग्री कार्बन परमाणु। इसी तरह अगर टर्शियरी की बात आती है, क्वार्टरी की, टर्शियरी तो थ्री डिग्री को बोलते हैं, चौथे वाले को क्या बोलते हैं, क्वार्टरी, ठीक है। तो वो आपको तय करना है और आप लोग कमेंट में करके बताइए कि वो चार डिग्री को कैसे हम लोग एग्जाम्पल के तौर पे बताएंगे, ठीक है दोस्तों। मैंने आपको बता दिया, मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। देखिए, वह कार्बन परमाणु जो एक अन्य कार्बन परमाणु से जुड़ा हो तो उसे बोलेंगे वन डिग्री, अपने सिवा दो अन्य कार्बन परमाणु से जुड़ा हो तो टू डिग्री, अगर अपने सिवा तीन अन्य, एक दो तीन, तीन अन्य कार्बन परमाणु से जुड़ा हो तो तीन डिग्री। अब चार डिग्री को आपको एग्जाम्पल के तौर पर बताना है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि सभी नए अपडेट आपको मिलता रहे और आप रेगुलर स्टडी करते रहें। Thank you.